हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी लोगों का हमारे एक और नए वीडियो के अंदर। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है कि Stree 2 हिंदी इतिहास की सबसे बड़ी फिल्म बन चुकी है, जो कि एक Horror Comedy फिल्म है। जैसा कि आप सभी को पता है, इस समय Horror Comedy फिल्मों को ऑडियंस से बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छी कलेक्शन कर रही हैं। तो आज हम बॉलीवुड और साउथ इंडियन सिनेमा की तरफ से आने वाली कुछ best horror comedy फिल्म के बारे में बताने वाले हैं। वैसे ही कुछ बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग फिल्में आ रही हैं, तो वीडियो को एक सेकंड भी स्किप मत कीजिएगा और आपको पूरी वीडियो देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। नंबर एट पर है भूल भुलैया थ्री। Stree 2 जैसी all time blockbuster horror comedy film के बाद ऑडियंस इस फिल्म का सबसे ज़्यादा वेट कर रहे हैं। यह फिल्म एक बड़ी Horror Comedy फिल्म होगी जिसको डायरेक्टर अनीस बज़ ने डायरेक्ट किया है। फिल्म के लीड रोल में कार्तिक आर्यन, विद्या बालन, माधुरी दीक्षित, तृप्ति डिमरी नजर आने वाली हैं। फिल्म के आइकॉनिक मंजोलिका के रोल में विद्या बालन की वापसी हो रही है। रूह बाबा के किरदार में कार्तिक आर्यन एक बार फिर से नजर आने वाले हैं। यह फिल्म इंडियन सिनेमा की classic horror comedy franchise Bhool Bhulaiyaa का थर्ड इंस्टॉलमेंट होने वाला है। वहीं भूल भुलैया का थर्ड पार्ट दिवाली 2024 में आने वाली है। नंबर सेवन पर है कपकपी। यह फिल्म बॉलीवुड की एक Horror Comedy फिल्म होने वाली है जिसमें तुषार कपूर, श्रेया सलफरे, सोनिया राठी के साथ कुछ और एक्टर्स देखने को मिलेंगे। फिल्म को डायरेक्टर संदीप सिवन डायरेक्शन दिए हैं। यह फिल्म एक जेन्युइन Horror Comedy फिल्म होगी जिसमें हॉरर एंड कॉमेडी का लाजवाब कॉम्बिनेशन होने वाला है, ऐसा मेकर्स ने कहा है। फिल्म ने हमें एक ग्रुप ऑफ फ्रेंड देखने को मिलेगा जो कि थ्रिल मज़े के चक्कर में मजाक मजाक में भूत बुलाने का गेम खेलते हैं, पर भूत सच में आ जाता है। जी हाँ, यह film blockbuster Malayalam horror comedy Romancham का हिंदी में रिम में रीमेक होने वाली है, जो कि सच में बहुत ही ज़्यादा प्यारी और लाजवाब फिल्म है। कपकपी फिल्म इस साल थिएटर में रिलीज होने वाली है। नंबर सिक्स पर है थामा। यह फिल्म एक बड़ी और most awaited horror comedy film होगी जिसमें आयुष्मान खुराना और रश्मिका मंदाना मेन लीड में होंगी। फिल्म को डायरेक्टर आदित्य सरपुतदार डायरेक्ट करने वाले हैं, जो कि recently low budget superhit horror comedy film Munjya दे चुके हैं। यह मैडॉक की स्त्री सिनेमैटिक यूनिवर्स की अगली फिल्म होने वाली है, इसलिए इस फिल्म को लेके एक्साइटमेंट और बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। Stree 2 मूवी में हमें ऑलरेडी इस फिल्म का हिंट देखने को मिल चुका है। इस फिल्म का टाइटल पहले वैम्पायर्स ऑफ विजयनगर्स होने वाला था, बट अब इस फिल्म का टाइटल थामा है। मूवी में हमें आयुष्मान खुराना एक वैम्पायर के रोल में नज़र आने वाले हैं। रश्मिका मंदाना फिल्म में डबल रोल पॉजिटिव और नेगेटिव का के किरदार में नजर आने वाली है। इस फिल्म की कहानी दो अलग-अलग पीरियड में सेट है, एक तो प्रेजेंट डे छोटे से नॉर्थ इंडियन टाउन में और दूसरा इंसेंट्स विजयनगर वैम्पायर के ज़माने में है। फिल्म को जल्दी ही प्री प्रोडक्शन फ़ेज़ में एंटर करेगी। फिल्म की शूटिंग अब अक्टूबर से स्टार्ट होने वाली है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो 2025 के सेकेंड हाफ तक यह Horror Comedy फिल्म हमको सिनेमाघरों में देखने को मिल जाएगी। नंबर फाइव पर है भेड़िया टू। भेड़िया टू एक प्योर Horror Comedy फिल्म रहने वाली है। पार्ट वन में हमें हॉरर का एलिमेंट ना के बराबर देखने को मिला था, लेकिन पार्ट टू में हॉरर और कॉमेडी का परफेक्ट बैलेंस देखने को मिलने वाला है। भेड़िया टू फिल्म 2022 में आई भेड़िया का सीक्वल होने वाली है, जो कि मैडॉक सुपर नेचुरल यूनिवर्स की यह एक इकलौती ऐसी फिल्म है जो कि बॉक्स ऑफिस पर उतना अच्छा कलेक्शन नहीं कर पाई थी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बिलो एवरेज रही थी, बट मुंजिया और Stree 2 में भेड़िया वरुण धवन का कमाल का ज़बरदस्त कैमियो देखने के बाद भेड़िया टू के लिए एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है। ऑडियंस इस फिल्म के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड दिखाई दे रही है। भेड़िया टू फिल्म के मेन लीड में वरुण धवन एक बार फिर से भेड़िया के रोल में नजर आएंगे। वैसे भेड़िया बॉक्स ऑफिस पर इतना अच्छा कलेक्शन क्यों नहीं कर पाई थी, आपके हिसाब से लिखकर आप सभी को बताना है। फिल्म के अनाउंसमेंट हो चुकी है। यह फिल्म 2025 के मौके पर रिलीज होने वाली है। नंबर फोर पर है कंचना फोर। कंचना फोर मुनि फ्रेंचाइजीज की फिफ्थ इंस्टॉलमेंट होने वाली है। इस फ्रेंचाइज की सभी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही थी। सभी फिल्में ऑडियंस को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। कंचना फोर इंडियन सिनेमा की much awaited horror comedy film है, जिस फिल्म को हमेशा की तरह राघव लॉरेंस डायरेक्ट करेंगे। फिल्म के मेन लीड में यही नज़र आने वाले हैं। यह much awaited horror comedy film 2025 के मौके पर पैन इंडिया स्केल पर रिलीज होगी। नंबर थ्री पर है एक अनटाइटल्ड फिल्म। यह फिल्म एक बड़ी मज़ेदार फिल्म होने वाली है, क्योंकि अक्षय कुमार और डायरेक्टर प्रियदर्शन की जोड़ी एक और Horror Comedy फिल्म के साथ वापसी करने वाली है। भूल भुलैया जैसी क्लासिक Horror Comedy फिल्म के बाद यह फिल्म एक बड़ी फैंटेसी Horror Comedy फिल्म होने वाली है, जो कि ब्लैक मैजिक पर आधारित होने वाली है। अक्षय कुमार इस फिल्म में तीन हीरोइंस के साथ रोमांस करते हुए नजर आने वाले हैं। जस्ट लाइक अ गरम मसाला फिल्म को प्रियदर्शन डायरेक्ट करने वाले हैं। एकता कपूर इस फिल्म की प्रोड्यूसर हैं। प्रियदर्शन और अक्षय कुमार का कोलैबोरेशन हमेशा से ही काफ़ी स्पेशल रहा है। ये दोनों मिलकर हेरा फेरी, भूल भुलैया, भागम भाग, दे दनादन और गरम मसाला जैसी एपिक मूवीज़ बना चुके हैं। इसके लिए इस फिल्म की हाइप काफ़ी तगड़ी है। और हाँ दोस्तों, इस Horror Comedy फिल्म का मोशन पोस्टर जल्द ही आउट होगा। वहीं यह फिल्म 2025 से या 2026 के मौके पर रिलीज होगी थिएटर में।
मैं यहाँ बहुत जरूरी काम करने आई हूँ।
टू पर है द राजा साहब। यह film pan India horror comedy film होगी जिसमें प्रभास मेन लीड में होंगे। कल्कि 2898 एजी जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म के बाद प्रभास इस फिल्म में नजर आने वाले हैं, जो कि प्रभास की पहली हॉरर पिक्चर रहने वाली है, इसलिए इस फिल्म को लेकर एक्साइटमेंट छाई हुई है। फिल्म को डायरेक्टर मारुति डायरेक्ट किए हैं। फिल्म के अंदर प्रभास के साथ तीन ब्यूटीफुल हीरोइन देखने को मिलने वाली हैं, मालविका मोहनन, निधि अग्रवाल और रिद्धि कुमार। और फिल्म का स्केल हमने जो सोचा था उससे भी बड़ा होने वाला है। फिल्म के प्रोड्यूसर के अकॉर्डिंग फिल्म का एस्टिमेट बजट लगभग 400 करोड़ के आसपास है। यह बजट एक Horror Comedy Film के लिए काफ़ी बड़ा है, बहुत ही ज़्यादा है भाई। It means यह फिल्म इंडियन सिनेमा की सबसे महंगी एक्सपेंस Horror Comedy Film होने जा रही है। तो क्या यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हज़ार करोड़ का कलेक्शन कर पाएगी? यह आप सबको बताना है यस और नो करके। यह much awaited horror comedy film 10 अप्रैल 2025 के मौके पर आने वाली है सिनेमाघरों। और हाँ दोस्तों, नंबर वन पर है Stree 3। Stree 3 film को हम इंडियन सिनेमा की सबसे much awaited horror comedy film कह सकते हैं, जो कि बॉक्स ऑफिस को फाड़ कर रख देगी जब भी आएगी। फिल्म का ऑडियंस बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। और कमाल की बात यह है कि Stree 3 Film को आने में थोड़ा कम वक्त लगने वाला है, क्योंकि स्त्री पार्ट थ्री की स्क्रिप्ट लिखी जा चुकी है। जी हाँ, अक्षय कुमार इस फिल्म के मेन विलन होने वाले हैं। स्त्री पार्ट थ्री में हमें अक्षय कुमार और श्रद्धा कपूर का आमना सामना पक्का देखने को मिलेगा। फिल्म में हमें स्त्री की ओरिजिन घटनाओं पर विस्तार को दिखाया जाएगा और यह फिल्म हमको 2026 से पहले नहीं देखने को मिलेगी। तो यह थी बॉलीवुड और साउथ इंडियन सिनेमा की आने वाली कुछ Horror Comedy फिल्में। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा और हाँ दोस्तों, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा।